Good Friday को गुड क्यों कहा जाता है? इस दिन तो यीशु मसीह को मारा गया था, उनको सूली पर चढ़ाया गया था, उनको कोड़े मारे गए थे, उनको सताया गया था। सो इस प्रकार इस दिन को तो दुख वाला दिन कहा जा सकता है, या फिर इसे हम कह सकते हैं कि यीशु मसीह को सज़ा सुनाई गई थी तो ये दिन हमारे लिए एक दुख का पर्व हो सकता है। लेकिन इसे Good Friday क्यों कहा जाता है? तो चलिए मैं बताता हूँ कि इसे Good Friday क्यों कहा जाता है। पहला कारण यह है कि जब यीशु मसीह का क्रूसीकरण हुआ तो गुड का मतलब उस समय हुआ करता था होली, यानी कि पवित्र। मतलब पवित्र दिन था वो, क्योंकि यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाया गया था, वो एक पवित्र दिन था। और उस समय जब गुड का मतलब कहीं ना कहीं होली हुआ करता था, मतलब अच्छा या फिर होली, होली मतलब पवित्र हुआ करता था। इसी वजह से गुड का मतलब होली था और उस दिन को ही Good Friday यानी कि होली फ्राइडे कहा जाता था। और फिर धीरे धीरे वो चेंज होकर Good Friday के रूप में बोला जाने लगा। दूसरा रीज़न यह है, जैसा कि लिखा गया था कि यीशु मसीह को मारा जाएगा, उनको गाड़ा जाएगा और वो तीसरे दिन मृतकों में से जी उठेंगे, यानी कि वो दिन ईस्टर का दिन कहा जाता है। तो अगर हम उसे तीन दिन पीछे जाए तो कहीं कहीं वो फ्राइडे का दिन होता है जिस दिन यीशु मसीह को मारा जाएगा, तभी तीसरे दिन यीशु मसीह पुनर्जीवित होंगे। इस प्रकार यीशु मसीह का पुनरुत्थान होना निश्चित था, इसलिए उनको मारा जाना निश्चित था, क्योंकि बिना मरे कोई व्यक्ति पुनर्जीवित नहीं हो सकता। इसलिए एक दिन यीशु मसीह को निश्चित रूप से मरना ज़रूरी था, उनका मारा जाना ज़रूरी था, ताकि वो तीसरे दिन फिर से जीवित हो सके। इसीलिए वो जो भयंकर दिन जो कि फ्राइडे होता है उसे Good Friday कहा जाता है, क्योंकि इसी दिन के कारण यीशु मसीह पुनरुत्थित हुए और वह जो बातें लिखी गई थी वो पूरी हुई। इसीलिए यीशु मसीह का मारा जाना और तीसरे दिन जी उठना, इस बात को पूरी करने के लिए वो जो फ्राइडे था, वो जो शुक्रवार का दिन था, वो हमारे यानी कि मानव जाति के लिए एक अच्छा दिन था कि यीशु मसीह पुनरुत्थित होने वाले थे, यानी कि जो लिखा गया था वो पूरा होता, इसलिए उस दिन को Good Friday कहा जाता है। एक छोटा सा रीज़न यह भी है कि Good Friday असल में गॉड्स फ्राइडे यानी कि प्रभु का दिन भी है, यानी कि गॉड्स को धीरे धीरे Good Friday भी कहा जा सकता है या फिर गॉड्स फ्राइडे भी कह सकते हैं, क्योंकि गॉड जो हमारे यीशु मसीह है उनका वो दिन था, यानी कि प्रभु का दिन था, इसलिए भी Good Friday के रूप में इसे बोला जाता है, गॉड्स फ्राइडे या Good Friday. कहीं कहीं पर Good Friday को लॉन्ग फ्राइडे कहा जाता है, कहीं पर पैशन फ्राइडे कहा जाता है और कहीं कहीं पर इस दिन को सौरों वाला फ्राइडे भी कहा जाता है।
कुल मिला के Good Friday मनुष्य जाति के लिए यानी कि हमारे लिए ज़रूरी था, क्योंकि मसीह का मृत्यु से पार होकर मृत्यु को हराकर पुनरुत्थित होना निश्चित था। केवल और केवल हमारे अच्छे के लिए, हमारी भलाई के लिए यीशु मसीह ने उस क्रूस की सज़ा को सही और तीसरे दिन वो पुनरुत्थित हुए। उन्होंने मौत को हराया और हमें और हमारे इस मानव जाति के लिए उन्होंने अपने आप को कुर्बान करके ये सिद्ध कर दिया कि ऐसा सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह कर सकते हैं। दिन, जगह, नाम ये सभी ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। ज़्यादा ज़रूरी यह है कि यीशु मसीह क्रूस की सज़ा सहे और तीसरे दिन वो जीवित हुए, तो वो हमारे लिए अच्छे, हमारे अच्छे के लिए वो हुआ। तो हम कह सकते हैं कि वो Good Friday था, क्योंकि यीशु मसीह ने केवल हमारी भलाई के लिए, केवल हमारे अच्छे के लिए ही उन्होंने उस क्रूस की मृत्यु को सह ली और तीसरे दिन वो फिर से जी उठे।